Welcome to Research Rocks, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको UTI Mutual Fund के बारे में और UTI Mutual Fund में हम Tax Saving Mutual Fund किस तरह से बाई करेंगे और Little Bit Information बताने की कोशिश करूँगा मैं आपको Mutual Fund Related UTI Mutual Fund का अकाउंट कैसे ओपन करते हैं हम और उसके बाद हम Tax Saving Mutual Fund किस तरह से बाई करते हैं आपको रोजाना अपडेटेड टेक वीडियो मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट आप आपको ओपन करना है कोई भी टाइप्स का ब्राउजर किसी भी स्मार्ट डिवाइस पर आप एकसेस करते हो तो और वहां सिंप्ली आपको लिखना है UTI Space Mutual Fund और सिंप्ल क्लिक कर देना है तो फॉर्स्ट लिंक यहां पर डिस्प्ले हो रही है जो की लिंक मैंने यसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है आप वहां से भी क्लिक करके सीधा एकसेस कर सकते हो तो सिंप्ली यहां पर आपको क्लिक करना है UTI Mutual Fund और यहां पर basic information available होती है येदि आ आपको mutual fund buy करने है तो सबसे important बात आती है कि आपका digital KYC होना important है KYC मतलब क्या जैसे कि आपका pen card, आदार card और mobile number ये तीनो connected होने चाहिए तभी आप mutual fund buy कर सकते हो येदि आपके connected नहीं है don't worry आप यहाँ से digital KYC कर सकते हो तो इसी portal के through simply आपको यहाँ पर click करना है और यहाँ पर कुछ information आपको feel करनी है उसके बाद आपको आपका document upload करना होता है जैसे कि आप register करते हो by default आपके unique identity pan card के through से ये आपका pan card number है तो ही आप enter कर सकते हो otherwise यहाँ पर enter करके कोई मतलब नहीं तो आप यहाँ पर enter करना है आपको आपका pan card और simply register करना है मैंने इससे पहले ही कर चुका हूँ मैं तो मैं सीधा signing करूँगा और signing करने के बाद जैसे कि मेरा यह dashboard दिखाई दे रहा आपको मैंने simply कुछ lump sum amount में invest किया है UTI mutual fund में और एक SIP generate की है 5000 per month के हिसाब से जो कि मेरा tax saving direct growth plan है जैसे UTI long term equity fund tax saving direct growth plan है मेरा जो कि 5000 per month के हिसाब से ऐसे 36 month का मैंने लिया है मतलब 3 साल का SIP मैंने generate किया है यहाँ पर तो simply आपको क्या करना है तो simply आपको जैसे आपका dashboard empty होगा तो यहाँ पर आप new transaction कर सकते हो यहाँ पर lump sum और SIP में आपको invest करना है तो यहाँ पर click करना है आपको और फिर उसके बाद आप किस तरह का fund buy करोगे तो simply यहाँ पर search का एक option है और यहाँ पर आपको type करना है UTI long term equity fund और जहाँ पर जो display हो रहा है UTI long term equity fund tax saving यह fund purchase करके यह fund लेकर आप tax saving बचा सकते हो यह आपका tax salary में से tax deduct होता है तो यह fund purchase करके आप tax saving बचा सकते हो tax का पैसा आप बचा सकते हो simply यहाँ पर आप tax saving equity fund को purchase करना है आपको regular यहाँ पर simply बहुत सारे options है direct divided payout, direct growth, regular divided payout और regular growth तो जहाँ तक मेरा research है तो direct growth is the best option for the long term equity fund और long term equity fund होता है एक साल से लेके पास साल तक मतलब आप उसमें एक लाख invest करोगे तो 11.26% के इसाप से वो आपको refund करेंगे इस तरह से आपको invest करना है simply यहाँ पर select कर दिया आपने तो यहाँ invest करना है आपको invest option पर click करना है जैसे ही आप invest option पर click करते हो तो एक simply process start हो जाएगी आपकी यहाँ पर जैसे कि मेरा इस से पहले भी account बना है portfolio already available है तो मैं select यहाँ पर new transaction करना है मुझे lump sum amount create new portfolio और इसी के थ्रू जाना है तो मैं selectly simply जो पहला बना है उसके थ्रू जाओंगा आप नया बना सकते हों वहाँ पर simply और यहाँ पर आपको lump sum amount के बजाए SIP करना है SIP और lump sum amount का मतलब होता है lump sum मतलब एक साथ मैंने 50,000 invest कर दिये और SIP का मतलब है कि हर monthly मेरी salary में से deduct होंगे जैसे कि 5,500, 1,000, 2,000 इस हिसाब से जैसे मेरी capacity है salary की growth उस हिसाब से मैं यहाँ decide करूँगा यहाँ आपको minimum 500 से start होता है और maximum end number of तक आप उसमें invest कर सकते हों तो जैसे मैंने यहाँ 5000 select की है मुझे starting date मिली है 15,500, 2021 यहाँ आज invest करता हूँ तो यहाँ से मुझे select होगी या फिर मैं 15 तारीक के बाद कोई भी date select कर सकता हूँ लेकिन यहाँ 31st of January है तो मैं कल की या परसो की date नहीं ले सकता यह UTI mutual fund के हिसाब से वो आपको generate करके देते है या फिर आप 16, 17, 18, 19, 20 कोई भी date select कर सकते हो लेकिन after 15, not before 15 तो simply आप यहाँ से select कर सकते हो जो कि आपका हर मंतली 15 तारीक को आपका मैंना हफता कट जाएगा मतलब 5000 का आपने invest किया है और simply process कर देना आपको तो जैसे आप process कर दोगे तो आपको आपका data यहाँ पर dashboard में दिखाए देगा लेकिन dashboard में दिखना ही के लिए आपको उसके लिए दो दिन wait करना होगा जैसे कि यहाँ पर वो आपको दिखाए देगा जैसे मेरा हर मंद की तीन तारीक को deduct होता है tax saving for 5000 का मैंने monthly लिया है तो वो यहाँ से deduct होगा और वो information यहाँ पर generate होगी जैसे कि मैंने यहाँ पर लमसम अमाउंट वन लाक आड की है तो वो वन लाक की दो दिन पहले ही मैंने आड की थी तो उसका growing rate है 24 रुपीज मुझे वन लाक पर मिला है मतलब इस तरह से आप आड कर सकते हो लमसम अमाउंट भी invest कर सकते हो बाकी यहाँ पर बहुत सारी information आपको generated मिलेगी जैसे dashboard पर information आपकी investment क्या-क्या है portfolio में दिखाई देगा आपको यहाँ पर यहाँ पर कुछ plan है वो दिखाई देंगे आपको उसके बाद यहाँ पर product related, exchange, funds related, help related information मिलेगी आपको और यदि आप इस video के थूँ जाते हो तो आपको 0 rupees brokerage देने की जरूरत नहीं है आप simply UTI portal पर आ सकते हो, account create कर सकते हो और आपका SIP generate कर सकते हो month wise बहुती simple option है और यहाँ पर आपकी पूरी information available होती है और हर एक चीज आपके pancard से related होती है मतलब आप जो भी invest करोगे वो आपके pancard पर होगा आपका credit score भी बढ़ेगा यदि आपके पास credit card है तो यदि आप salary holder हो तो आपकी salary मैंसे जो tax deduct होता है उस पे भी आपको budget मिलेगी यदि आप SIP mutual fund में invest करते हो for tax saving तो ये कुछ information थी UTI mutual fund के बारे में आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा ये वीडियो यदि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो please अपने YouTube channel Research Rocks को subscribe कर दीजे और bell icon को press करना ना भूले इदि UTI से related आपको कोई सुजा हो या कोई सवाल हो तो please comment box में comment करके बताइए मैं आपको as soon as possible reply करने की कोशिश करूँगा तिल देन जैहेंद वंदे मातरां